आज की उडियो गाइस थोड़ी सी इंफरमेटी होने वाली है तो गैस आप में से 72-80% लोगों को पहले से पता है कि सिरायरू टावर आने वाला है तो यहाँ अपडेट चेक आउट कर सकते हैं तो 14 सेप्टेमबर को सिरायरू टावर आएगा और 5 ओक्टोबर को एंड होगा तो हमारे पास only 22 डेज है तो सिरायरू टावर के अंदर आपको लुकैंग और स्कॉर्प इन दोनों के ब्रूटेलिटी एक्विपमेट्स मिलता है बट जहां तक मुझे लगता ना गाइस ब्लेक ड्रागन टावर की तरह इसमें भी चांसेस बहुत ही ज्यादा कम है और एक केरेक्टर का भी complete brutality set मिल गया ना तो मैं अपने आपको बहुत ही ज्यादा लगी समझूँगा तो ठीके गाइस आप लोग रेडियो हो चाहिए और गाइस अगर आपको सिरायरू टावर के जो equipment से उनके ओपर एक वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं मै उस पर एक अलग से वीडियो बना दूँगा तो आप बात करते हैं इस fatality की मुझे बता है गाइस यह बहुत ही ज्यादा normal और basic question है लेकिन जो beginners है उनको इस बारे में कोई idea नहीं कि आप fatality कैसे कर सकते हैं तो fatality करना गाइस बहुत ही ज्यादा simple है इस game के अंदर आपको simply क् boss को हराना है और उसके बाद आप fatality perform कर सकते हैं तो मैं इसे जल्दी से complete करता हूं और आपको fatality दिखाता हूँ अच्छा तो हम किसी और character को use नहीं कर सकते हैं मतलब बहुत लंबा time हो गया यार battle mode में ढुके हूए I think 5-6 month हो चुके हैं और यही reason है कि मुझे यह याद नहीं था यह साथ update को बाद यह change हुआ है ठीक है जो भी है तो मुझे कैंजी से army को मारना परेगा तभी मैं fatality perform कर पा मैं fast forward कर देता हूँ ठीक है तो finally मैंने boss army को मार दिया है तो अब आप यहाँ पर fatality देख सकते हैं और guys fatality आप सी battle mode के अंदर ही कर सकते हैं final boss को जो character law होता है उसके साथ अब guys बात कर लेता है x-ray की x-ray या battle हो लो कुछ भी बोल सकते हो आप इसको तो x-ray करना इस game के अंदर बहुत ही ज्यादा simple है तो guys x-ray करने के लिए आपको gold या diamond character चाहिए क्योंकि silver और bronze card के साथ आप x-ray नहीं कर सकते हैं तो x-ray करने के लिए आपको क्या करना है simply battle के अंदर जाना है और 3 बार वो power unlock करना है यह जो left side corner में आप देख रहें ना guys यह जो power bar full हो रहा है जैसे ही तीनों बार full हो जाएंगा ना तो ऐसे ही आपको third power bar पर click करना है और उसके बाद आप x-ray perform कर सकते हैं तो third बार unlock होने में तो time लगता है आपका power generation जितना तेज होगा ना उतना जल्दी आपका power bar full होगा अब power generation तेज कैसे करते हैं बहुत सारे equipment है guys उनको आप use कर सक तो I think आप समझ चुके हैं कि x-ray कैसे कर सकते हैं अब गया इस बात कर लेते brutality की तो brutality करना guys थोड़ा सा complicated है बट मैं आपको explain कर देता हूँ सब कुछ तो आपको simply क्या करना है talents के अंदर सबसे पहले जाना है और offense के अंदर इस talent को select करना है brutal ending आप यहां देख सकते हैं कि मैंने brutal ending को max out नहीं किया है और इस talent को बिना max out किये हुए भी आप brutality perform कर सकते हैं लेकिन सिर्फ final character पर मान लिजे कि अगर आपने इस talent को max out कर दिया ना तो आप तीनों characters पर brutality perform कर सकते हैं और guys brutality करने के लिए जो दो brutality equipment के आपको जोगत है न वो fusion zero हो या fusion x इस बात से कोई फर्क नहीं परता है आप easily brutality कर सकते हैं तो brutality के लिए guys मैं लेता हूँ कानो को क्यूंगी कानो के दोनों brutality equipment जो वो fusion zero पर हैं और एक important बात कि brutality आप सिर्फ diamond characters के साथ ही perform कर सकते हैं gold characters या silver characters brutality perform नहीं कर सकते हैं कानो का पहला equipment हो गया scoundrails elbow blades इसके बाद एक और equipment है scoundrails cybernatic heart यहीं कहीं बहोगा हाँ यह रहा तो यह दूसरा set हो गया तो दो brutality equipment आपको चाहिए brutality perform करने के लिए और brutality equipment कहां से मिलते हैं guys brutality equipment आपको मिलते हैं towers से तो अब मैं कुछ unblock के बेल गयर डाल दूँगा ताकि मैं easily un unblock करपाऊ opponents को तो guys मैंने brutal ending को max out करके नहीं रखा है इसलिए guys मैं look gang से दो opponents को बहुत ही जल्दी मारूंगा ताकि जल्दी से मैं brutality करपाऊ कानों से ज्यादा नहीं थोड़ा time लगेगा बस अब एक sp2 one down कानों से मैं आपको दिखा देता हूं कि special combo enders के अंदर ही आप brutality कर सकते हैं तो for example यह होगया normal combo enders ठीक है यह रहा इसी की बात कर रहा था मैं special combo enders अगर यह 25% health या उसके नीचे होता ना तो मैं brutality perform कर सकता था बट क्यूंकि उसके health 25% के उपर थी इसलिए मैं brutality perform नहीं कर पाया और एक reason है कि मैं सिर्फ final character के उपर ही brutality perform कर सकता हूं क्यूंकि मैंने brutal ending को max out करके नहीं रखा है talents में तो ठकेड़ा के उपर हम brutality करेंगे लेकिन उससे पहले इसका health मैं कम कर देता हूं तो अभी इसके पास 30-40% health है बट एक और combo enders के बाद यह brutality की range में आ जाएगा हां तो भी brutality की range में हैं और यह रहा brutality कानों का brutality बहुत ही ज्यादा सेवज है तो गाइस आई होप आपको समझ में आगे होगा है कि आप brutality कैसे perform कर सकते हैं आई होप गाइस यह वीडियो आपके लिए helpful रही होगी और आप जानना चाहते हैं कि 5-600 souls per day कैसे collect करें तो description में मैंने एक वीडियो का link डाल दिया है आप उसे check out कर सकते हैं क्योंकि जितनी जल्दी आप souls collect करें यह उतनी जल्दी आप diamond characters को max out कर सकते हैं और अगर आप एक complete beginner है तो beginners के उपर भी मैंने एक वीडियो बनाई हैं उस वीडियो का link भी description में है आप चाहतो उसे भी check out कर सकते हैं तो आज की वीडियो को भी यही end करता है फिर मिलते आप से next वीडियो में